Hello everyone, this is Shobhit Nirwan. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से अपने notes को अच्छी तरह रिवाइज करना होता है। अगर तुम इस चैनल पे नए हो और ये सोच रहे हो कि और जो लोग बातें बताते हैं वही ये भैया बता देंगे, तो ऐसा नहीं है। तुम हमारी चैनल के कोई भी पिछली एक वीडियो उठा के देख सकते हो, सारी की सारी अलग बातें होती हैं, सारी की सारी प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस होते हैं जो कि तुम अपनी लाइफ में, अपनी जो स्टूडेंट लाइफ होती है उसमें उसको अप्लाई कर सकते हो। ओके, तो अब मैं हमेशा notes रिवाइज करने में इतना सारा स्ट्रेस क्यों देता हूँ कि भाई हाँ notes रिवाइज करने हैं, बहुत अच्छी तरह रिवाइज करने हैं, क्यों इतना ज़्यादा स्ट्रेस देता हूँ? इसलिए क्योंकि देखो क्या होता है कि आज मान लो हमने एक टॉपिक पढ़ा, अब दस दिन बाद हमारा उसी का एक सवाल आ गया, तो हमारे दिमाग में क्या आता है ना, यार ये चीज़ रिवाइज नहीं है, इसका फॉर्मूला हम बोल रहे हैं, तो हम कहते हैं यार तो एक बार रिवाइज कर लें फिर उसके बाद सवाल कर लेंगे। मतलब मेजॉरिटी बच्चों से वो सवाल नहीं हो पाता है। इसके पीछे मेजर कारण क्या होता है? इसके पीछे जो मेजर कारण होता है वो यही होता है कि तुम्हारे notes अच्छी तरह तुम्हें रिवाइज नहीं होते। ओके, तो हम उसी के बारे में आज पूरी इस वीडियो में बात करेंगे। दो रिक्वेस्ट हैं आप सबसे। पहली रिक्वेस्ट कि हो सके तो अपने पेरेंट्स के साथ वीडियो देखना। ऐसा क्यों? क्योंकि वो चीज़ जो है ना, जो मैं बताऊंगा वो अच्छी तरह उन्हें वो रिलेट कर पाएंगे और जो मैं यहाँ पे बातें बताऊंगा वो सारी इंप्लीमेंट करने में तुम्हें हेल्प देंगे। पेरेंट्स बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। ओके, सेकंड रिक्वेस्ट कि यार देखो हाफ नॉलेज बहुत ज़्यादा डेंजरस है, तो वीडियो प्लीज़ पूरी देखना अगर इसके बाद देख रहे हो तो। अगर नहीं है मन, नहीं है टाइम, तो अभी बंद कर सकते हो। ओके, अब देखो हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं। एक टारगेट एक बच्चा लेते हैं जो कि जेई की प्रैक्टिस कर रहा है, जेई एस्पिरेंट है। ओके, ये जो बातें बताऊंगा हर एक के लिए, चाहे वो जेई हो, नीट हो, नाइन्थ का बच्चा हो, टेंथ का हो, इलेवन ट्वेल्थ का, हर बच्चे के लिए। बट मैं एक रेफरेंस के लिए एक जेई एस्पिरेंट लेता हूं। भाई एक जेई एस्पिरेंट को ये पता होता है कि दस लाख बच्चे बैठते हैं, ठीक है, दस लाख बच्चे बैठते हैं जिनमें से सिर्फ और सिर्फ दस हजार बच्चों का सिलेक्शन होता है। किसमें? आईआईटीज में। ओके, तो ये सोचेंगे, हम ये सोचेंगे अच्छा कि ये जो दस हजार बच्चे हैं क्या यही टॉपर्स हैं? तो ऐसा तो नहीं है। क्या यही डिजर्विंग है? नहीं, ऐसा नहीं है, ये डिजर्विंग नहीं है। डिजर्विंग कैंडिडेट जो होते हैं वो मान सकते हैं हम टॉप के पचास हजार, जो टॉप के पचास हजार बच्चे हैं वो टॉप के पचास हजार जो बच्चे हैं वो सारे डिजर्विंग कैंडिडेट हैं। अच्छा भैया, मतलब और सारे जो बैठ रहे हैं वो सब बेकार है? नहीं, इतना ज्यादा अब मैं अगर ज्यादा डीप में जाऊं तो इतना फायदा नहीं है। तुम ये मान लो कि जो ढाई लाख बच्चे हैं वो अच्छी तरह हार्डवर्क करते हैं आईआईटीज में जाने के लिए, ठीक है। पर ये जो पचास हजार बच्चे हैं ये हार्ड वर्क इस डायरेक्शन में करते हैं जो कि सही है। ओके, सही डायरेक्शन में हार्ड वर्क कर रहे हैं ये पचास हजार बच्चे। तो भैया पचास हजार का क्यों नहीं होता? पचास हजार का इसलिए नहीं होता क्योंकि दस हजार ही सीट होती है, <laughs> ठीक है। तो सब चीज का निचो-, निचोड़ जो है वो ये है कि पचास हजार बच्चे जो हैं वो अच्छी तरह हार्ड वर्क कर रहे हैं। तो पचास हजार दस लाख में से कितने हो गए? पचास हजार दस लाख में से हो गए तुम्हारे पांच परसेंट। मतलब कि जितने भी बच्चे हैं उनमें से सिर्फ पांच परसेंट बच्चे हार्ड वर्क सही डायरेक्शन में कर रहे हैं। ओके, अब ये क्या करते हैं उसके बारे में समझेंगे, ठीक है। तो हमारे टीचर क्या कहते थे ना कि टॉपर, एक टॉपर और एक एवरेज बच्चे में क्या अंतर होता है, ठीक है। तुम कहोगे कि भैया इन पचास हजार के बाद जो सारे हैं वो एवरेज बच्चे हैं, उनमें और इनमें क्या अंतर है? उनमें उनमें यही अंतर है। वो एक सीनियर टीचर थे, उन्होंने कहा मैं अपने एक्सपीरियंस से ये बोल सकता हूँ कि जो एक टॉपर होता है, जो एक टॉपर होता है ना, वो टॉपर अपनी थ्योरी या फिर जो रिवीजन कहते हैं हम, उसको ज़्यादा प्रायोरिटी देता है एज कंपेयर टू क्वेश्चंस। और एक जो एवरेज बच्चा होता है वो क्वेश्चंस को ज़्यादा प्रायोरिटी देता है एज कंपेयर टू तुम्हारा रिवीजन या फिर थ्योरी। ये बहुत बड़ा मेजर डिफरेंस होता है, इसी के बारे में आज आगे हम डिस्कस करेंगे। तो हम इन इन 95% हट गए, 5% में से अब 95% जो बच्चे बचे उन 95% बच्चों की बात करते हैं। भैया हम इनकी बात क्यों कर रहे हैं, हम सीधा पा, जो 5% है उस टॉपिक पे जाओ ना, क्यों इन सब की बातें कर रहे हो? इन सब की मैं बातें इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हम में से मेजॉरिटी बच्चे ऐसे हैं जो इस कैटेगरी में आते हैं, एक्सेप्शंस को छोड़ के, एक्सेप्शंस आर एवरीवेयर, मेजॉरिटी बच्चे इस कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। तो अगर मैं इनके बारे में थोड़ा सा समझाऊंगा तो तुम अच्छी तरह रिलेट कर पाओगे हर बातों को। तो इनमें से, इन 95% में से अगर मैं तुम्हें इनको तोड़ के बताऊं तो मान लो हमारे एक टीचर है, ठीक है, टीचर पढ़ा रहे हैं मैथ्स। अब उन्होंने मैथ्स में एक चैप्टर पढ़ा रहे हैं quadratic equation, okay. Quadratic equation में एक सब टॉपिक आया लोकेशन ऑफ रूट्स, जो कि आज टीचर ने हमें पढ़ाया। तो आज लोकेशन ऑफ रूट्स सर ने पढ़ाया और उसके लिए 20 सवाल दे दिए, उसके ऊपर जो लोकेशन ऑफ रूट्स पढ़ाया उसके ऊपर 20 सवाल दे दिए और बोला कि ये होमवर्क है, इसे कर करके आना, ठीक है। तो अब जो 95% बच्चे होंगे क्लास के वो क्या करेंगे, उनमें से जो 30% बच्चे होंगे, ये 30% बच्चे कौन होते हैं? ये 30% बच्चे होते हैं कि भाई उन्होंने क्या करा, घर गए, घर गए, उठाए सवाल जो सर ने दिए थे वो करना शुरू कर दिए, ठीक है। ये बिल्कुल खत्म बच्चे होते हैं, तुम ये मान सकते हो, जो कि ये कर रहे हैं बहुत बड़े ब्लंडर कर रहे हैं। ये तुम मान सकते हो सबसे नीचे हैं, ठीक है, जो बिल्कुल नीचे वाली रैंक लाते हैं वो ऐसे हैं, वो आए सवाल कर दिया खत्म, उनको अगले दिन तक याद नहीं रहता कि क्या पढ़ाया गया था, ठीक है। बचे हुए जो 30% बच्चे हैं वो इनसे थोड़े ऊपर है, वो क्या होते हैं, वो आते हैं भाई सर ने पढ़ाया, ठीक है भाई थोड़ी सी सर की आज इज्जत रखते हैं, <laughs> थ्योरी उठाई और ऐसे बेड पे लेट के पढ़ लिया या फिर कुर्सी पे लेके पढ़ लिया और उसके बाद सवाल करना शुरू कर दिया, ठीक है। ये थोड़े इनसे ऊपर होते हैं, ये इनसे ऊपर होते हैं, इनको मैक्स टू मैक्स एक हफ्ते तक वो थ्योरी याद रह सकती है, मैक्स टू मैक्स। जो बचे हुए 35% बच्चे हैं वो क्या करेंगे, वो थोड़े सही होते हैं, मतलब तुम मान सकते हो जो 2.5 लाख के अंदर बच्चे आते हैं वो कौन होते हैं, वो ये होते हैं कि उन्होंने क्या करा भाई, कॉपी पेन लिया और उसके बाद उसे रिवाइज करा अच्छी तरह notes को और उसके बाद उसका सवाल करे, ठीक है। ये सही होते हैं, मतलब ये अपने जो हार्डवर्क कर रहे हैं उसको थोड़ा बहुत सही डायरेक्शन में ले जा रहे हैं, बिल्कुल सही में नहीं ले जा रहे, बट तुम मान सकते हो कि उनकी बराबरी कर सकते हैं अगर वो थोड़ा सा और दिमाग लगाएं। तो ये 35% बच्चे वो होते हैं जो कि थोड़ा सा हार्ड वर्क करते हैं लिख लिख के, फिर उसके बाद उसे सॉल्व करते हैं। ये मैक्स टू मैक्स एक महीने तक उस थ्योरी को याद रख सकते हैं, बट हमें 2 साल तक याद रखनी है। हम फिर इस कैटेगरी में कैसे आए 5% वाली, ठीक है, तो उसी के बारे में अब स्टार्ट करते हैं कि क्या होते हैं ये 5% वाले बच्चे। अब इन 5% बच्चों के बारे में मेरे को कैसे पता, भैया तुम्हें कैसे पता कि किस तरह से रिवाइज करना होता है? तो देखो मैं बताता हूँ मेरे को कैसे पता चला। हमारा इलेवंथ क्लास में एक चैप्टर चल रहा था थर्मोडायनेमिक्स, केमिस्ट्री का एक चैप्टर है, फिजिक्स में भी है, हमारा केमिस्ट्री का चल रहा था। वो थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर मतलब ऐसा है कि बहुत ज़्यादा घुमा देता है। तो उसमें एक टॉपिक चल रहा था जिसमें बहुत सारे फॉर्मूले फॉर्मूले थे। तो सर ने पढ़ाया और जब सर लिखवाए, इतने सारे फॉर्मूले लिखवा दिए, इतना सब थ्योरी करवा दी, इतने सारे क्वेश्चंस लिखवा दिए, मतलब हम सबके जो एक्सप्रेशंस थे, हम जब बैठे हुए थे क्लास में, मतलब ऐसे देख रहे थे सर को, सर क्या करवा दिया, ये कैसे करेंगे, ऐसे एक्सप्रेशन हो रहे थे हम सबके।
हम सबके एक्सप्रेशन देखने के बाद सर ने कहा यार इतना क्यों परेशान हो रहे हो, इतनी बड़ी बात है कि अभी तो आगे बहुत सारी चीजें आएंगी, तो मेरे को लग रहा है तुम इन सबसे डर जाते हो, मतलब तुम notes ढंग से रिवाइज नहीं कर रहे। उस पॉइंट को मेरे को दिमाग में आ गया कि यार कुछ तो बात है जो सर अब बताएंगे। उन्होंने कहा देखो तुम्हें कुछ नहीं करना होता, notes को कैसे रिवाइज करना है। आज मैंने ये पढ़ाया, घर जाओगे रात को, ठीक है, हमारी रात को घर जाते थे कोचिंग के बाद, घर घर गए रात को, रात को जो मैंने पढ़ाया एक पेन और पेपर लो, ठीक है, थ्योरी जो मैं पढ़ा रहा हूं उसे तो एक बार पढ़ो कि ये थ्योरी थी, ठीक है, ये फॉर्मूले थे, याद कर लिया। अब मैंने कोई क्वेश्चन करवाया है तो उसको बंद करके क्वेश्चन जो है क्वेश्चन पढ़ लिया, या फिर जो क्वेश्चन है मान लो यहाँ क्वेश्चन लिखा है उसके ऊपर कॉपी लिख के जो तुम्हारी ब्लैंक नोटबुक है उसको लिख के सॉल्व करो अपने आप, बिना देखे सॉल्यूशन को उसे सॉल्व करो, ठीक है। उसके बाद जब तुम्हारा पूरा थ्योरी खत्म हो जाए उसके बाद सो जाओ। भैया ये तो यही वाले हो गए जो पैंतीस परसेंट बच्चे थे, तो इनमें क्या अलग हुआ? कुछ नहीं अलग हुआ, आगे जो है वो अलग है। क्या? अब तुम सो गए, अब सुबह उठो, अब जब तुम वो बीस सवाल करोगे जो मैंने तुम्हें होमवर्क दिया है, उससे पहले तुम्हें एक और राउंड लगाना है। राउंड लगाना है मतलब, मतलब कि notes के राउंड लगते हैं। एक तुमने रात को लगाया, रात को कब कि भाई तुमने एक बार सिर्फ पढ़ लिया कि ये सर ने पढ़ाया था और जो क्वेश्चंस थे उसे बिना देखे सॉल्व कर लिया, ये हो गया पहला राउंड। अब जब तुम दूसरा राउंड लगाओगे सुबह क्वेश्चन करने से पहले, होमवर्क करने से पहले, उसमें क्या होगा? उसमें ये होगा कि तुमने कॉपी बंद कर रखी है और दिमाग में सोचा कि यार कल सर ने क्या पढ़ाया था, क्योंकि तुमने एक बार तो रिवाइज कर रखा है, दिमाग में सोचा कि सर ने ये पढ़ाया था, फिर उसके बाद ये सवाल करवाया था, उस सवाल को अपने आप सॉल्व करा, फिर उसके बाद ये करवाया था, फिर सवाल को सॉल्व करा। ये प्रैक्टिकल है, ये मैंने अपने आप अपनाया है, ठीक है, इसको हाइपोथेटिकल मत समझो। तो तुमने दूसरा राउंड लगाया सुबह होमवर्क करने के बाद, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। तो एक पहला राउंड लगाना है राइट को और सुबह लगाना है दूसरा राउंड, जिसमें बिना कॉपी को खोले, पहले में तो खोली भी थी, दूसरे में बिल्कुल कॉपी नहीं खोलनी, ओके, इतना समझ में आया। अब आगे बढ़ते हैं। आगे अब जो मैं बताने वाला हूं ये तुम्हें बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं लगेगा, बट ये प्रैक्टिकल है, जो कि ये पांच परसेंट बच्चे करते हैं और तभी वो टॉपर्स के लिस्ट में जा सकते हैं, जा पाते हैं, ओके। अब क्या हुआ कि मान लो एक चैप्टर है, ध्यान से सुनना इस बात को, मान लो एक चैप्टर है, उसका पहला डे हुआ, मतलब डे वन हुआ, कोई चैप्टर स्टार्ट करा, उसका डे वन था, ठीक है। डे वन को सर ने कोई थ्योरी पढ़ाई, ठीक है, तो उसका तुमने एक राउंड वन लगाया, राउंड वन लगाया तुमने इसका सुबह, वो रात को आ, सोने से पहले, और राउंड टू तुमने लगाया इसी का डे वन का, ठीक है, रात आ, सुबह उठने से पहले, मतलब उठ के जब तुमने होमवर्क करा जब, तो ये डे वन खत्म हुआ। अब डे टू, उसी जो वो तुम्हारा चैप्टर चल रहा है उसका डे टू आया, मतलब अब आगे थ्योरी करवाएंगे सर। थर्मोडायनेमिक्स में अगर मैं थर्मोडायनेमिक्स का एग्जांपल लूं तो पहले दिन पढ़ाया, उसको सुबह रिवाइज करा, वो रात को रिवाइज करा, और सुबह उठने के बाद जब होमवर्क करने से पहले रिवाइज करा। अब डे टू आया, डे टू होने के बाद सर ने थर्मोडायनेमिक्स आगे बढ़वाई, तो अब हम रात को घर जाएंगे और जो डे टू में पढ़ाया गया था, डे टू में जो पढ़ाया गया था उसे रिवाइज करेंगे, और सुबह होमवर्क करने से पहले day one plus day two का रिवीजन करेंगे। कैसे भैया, ऐसे तो बहुत सारा टाइम निकल जाएगा। नहीं, टाइम नहीं निकलेगा। क्यों? हमें रिवीजन ऐसे नहीं करनी कि अब लिख लिख के करना है, नहीं, बस हमें ऊपर ऊपर से देखना है कि ये पढ़ाया था, हाँ ये पढ़ाया था, ये पढ़ाया याद है, ये पढ़ाया था, ये पढ़ा था याद है, ये फॉर्मूला पढ़ाया था याद है, ठीक है।
अब डे थ्री में क्या होगा? जब डे थ्री होगा, उसमें तुम्हें डे थ्री की रात को पढ़नी है थ्योरी, रात को सिर्फ उसी जो तुम्हें पढ़ाया गया। और सुबह उठने से पहले, मतलब उठने के बाद जब तुम होमवर्क करोगे one plus two plus three की, सिर्फ ऊपर ऊपर से रीड मारनी है, ज्यादा टाइम नहीं लगता, मैंने प्रैक्टिकल करके देखा है, ठीक है। इसी तरीके से जितने दिनों में तुम्हारा चैप्टर होगा उतने ही दिन यहाँ पे बढ़ते जाएंगे। अब भैया ऐसे तो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा लास्ट में, हाँ बढ़ जाएगा, बट अगर तुम तीन या चौथे दिन पे पहुंचोगे ना, तो जब तुम चौथे दिन पे one plus two plus three plus four वाली कर रहे होगे तो तुम्हें वन वाली तो पूरी रटी होगी, इस बात की गारंटी है। क्यों? क्योंकि तुमने वन वाली इतनी बार कर रखी है, तो तुम्हें वन वाली बहुत अच्छी तरह रट चुकी होगी, तो इसलिए टाइम नहीं लगेगा। दो वाली दो बार कर रखी है, तीन वाली एक बार कर ही रखी है, तो इसमें थोड़ा ज्यादा टाइम लग सकता है। चौथे में ज्यादा टाइम लग सकता है क्योंकि उसी दिन पढ़ाया है। समझ में आ रहा है? तो एक राउंड लगाना होता है रात को, कौन सा? जो तुम्हें पढ़ाया है, बस उसी का, ज्यादा नहीं, पिछला नहीं, सिर्फ रात को जो उसका पढ़ाया है। और जो सुबह राउंड लगाओगे वो पूरा जितना चैप्टर इस समय तक चल रहा है। इससे क्या होगा कि मान लो तुम्हारा एक टेस्ट हुआ थोड़ी दिनों बाद, ठीक है, उसमें लोकेशन ऑफ रूट्स का सवाल आया, अगर हम क्वाड्रेटिक की बात करें तो तुम्हारा लोकेशन ऑफ रूट्स का सवाल आया उसमें, तो तुमने इतनी बार रिवाइज कर रखे हैं notes कि जब तुम्हारे सामने वो सवाल आएगा ना, तो तुम उसको ऐसे देखोगे और तुम्हारे दिमाग में ना वो वाला पेज छप जाएगा। कौन सा पेज? notes का पेज, जहां पे सर ने लोकेशन ऑफ रूट्स पढ़ाया था, ठीक है। वो पेज अपने आप दिमाग में आ जाएगा, सारे फॉर्मूले आ जाएंगे और वो क्वेश्चन करने के चांसेस बढ़ जाएंगे। समझ में आई मेरी बात कि टॉपर्स में और एवरेज बच्चों में क्या अंतर होता है? थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है, अगर सही समझ में आया फिर से देखो वीडियो को, क्योंकि ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कोई नहीं बताता, ठीक है। ये सब एक्सपीरियंस से पता चलता है, मेरे को खुद इलेवेंथ के लास्ट में जाके पता चला था। मैंने ये बता दिया है, गोल्डन चांस समझो इसे अच्छी तरह, इसको अपनाना है अभी से, अभी से आदत पड़ जाएगी तो ज़्यादा लेट नहीं लगेगा, मतलब ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। ओके, तो यार बस आज इतना ही डिस्कस करना था, इसको समझ लो। बात आती है कि भैया notes कब मिलेंगे। हाँ, notes के बारे में बात करते हैं, notes का टॉपिक उठाते हैं। तो कल से तुम्हारे सारे notes मिलने शुरू हो जाएंगे, इलेवेंथ के, ट्वेल्थ के, टेंथ के, जितने भी हो सकेंगे, जितने मेरे को मिले हैं वो सारे कल से मैं चैप्टर वाइज तुम्हें डालने शुरू कर जाऊंगा। भैया तो तुम में और, और सब, और सब जो तुम्हारे दे रहे हैं चैनल, उनमें क्या अंतर है? देखो सा, और सारे जो चैनल है वो मैक्स टू मैक्स क्या कर देंगे, तुम्हें notes की पीडीएफ दे देंगे, नीचे लिंक दे देंगे, या तुम्हारी वेबसाइट पे कोई लिंक में डाल देंगे notes. मैं क्या करूंगा, वो मैक्स टू मैक्स ये करेंगे, पर हम उन notes को अच्छी तरह एक्सप्लेन भी करेंगे। एक्सप्लेन मतलब कि मैं उनमें बताऊंगा कि देखो यार ये जो पॉइंट्स है ना, क्योंकि क्या होता है ना कि दिमाग में ये आता है कि यार अपने हैंड रिटन notes जो होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, उनकी बराबरी कोई नहीं कर सकता। हाँ, उनकी बराबरी कोई नहीं कर सकता, पर जिस तरह से मैं तुम्हें notes दूंगा और उसके साथ में उसका अच्छी तरह एक एक्सप्लेनेशन भी दूंगा, वो काफी हद तक उन वाले की बराबरी कर लेगा जो कि तुम खुद बनाओगे, ठीक है ना। तो मिल जाएंगे, कल से शुरू हो जाएगा ये सब काफिला अपना, ठीक है। तो तब तक के लिए वही पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना है, आग लगा देना है, ठीक है। चलो जाओ पढ़ लो, जाओ चलो पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो।